नमस्कार, जय हिंद, मैं Kumar Awanish और आप देख रहे हैं रियल नॉलेज वर्ल्ड। तो आज की इस वीडियो में हम लोग class 10th के Civics का नागरिक शास्त्र का फर्स्ट लेसन लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी, लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी का जो आपका बुक का यहाँ पे क्वेश्चन है उसको डील करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट किया जाए। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक रियल नॉलेज वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए अब देखिए यहाँ पे ये जो है ये आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन है और इसका आंसर थोड़ा सा लॉन्ग में जाएगा। तो यदि इसका भी आंसर चाहिए होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बतला दीजिएगा, तो वहाँ पे पीडीएफ के रूप में और वीडियो के रूप में आपको इसका आंसर भी दे दिया जाएगा। ठीक है, अभी हम बात करते हैं यहाँ पे वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का। तो देखिए यहाँ पे जो, जो सबसे यहाँ पे जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव में, ये क्या बोल रहा है, सवाल नंबर छः से यहाँ पे शुरू हो रहा है आपका, देख लीजिएगा क्वेश्चंस, एक मिनट थोड़ा सा देखिए। सामाजिक सामाजिक विभाजनों को संभालने के संदर्भ में, सामाजिक विभाजनों को संभालने के संदर्भ में इनमें से कौन सा बयान लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता? यानी इस, इस इसमें कौन सा कथन है, स्टेटमेंट है जो लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता है? तो इसको पढ़ते हैं। पहला क्या बोल रहा है, लोकतंत्र में राजनीतिक प्रतिद्वंदिता के चलते सामाजिक विभाजनों की छाया राजनीति पर पड़ता है, तो ये भी सही है, क्योंकि जो भी ठीक है यहाँ पे राजनीतिक प्रतिद्वंदिता है, जो भी यहाँ पर कॉम्पिटिटर है, ठीक है, उनका भी छाया जो है उसका असर जो है यहाँ पे पॉलिटिक्स पर पड़ता ही है। सेकंड क्या बोला यहाँ पे, लोकतंत्र में विभिन्न समुदायों के लिए शांतिपूर्ण ढंग से अप, अपनी शिकायतें जाहिर करना संभव है, तो ये भी सही है कि जो भी समुदाय है यहाँ पे ये अपना शिकायत जो है सरकार से जाहिर कर सकते हैं। सवाल नंबर तीन, लोकतांत्रिक सामाजिक विभाजनों को हल करने का सबसे अच्छा तरीका है, तो देखिए ये भी सही है, ठीक है, ये भी कथन सही है। और चार नंबर क्या बोला है, लोकतांत्रिक सामाजिक विभाजनों के आधार पर समाज के विखंडन की ओर ले जाता है। देखिए तो लोग देखिए ये क्या बोला कि लोकतंत्र जो है समाज को विखंडन की ओर यानी कि बंटवारे की ओर ले, ले जाता है, तो ये जो है रॉन्ग है, क्योंकि लोकतंत्र जो है समाज को बांटने का कार्य नहीं करता, ये जो सेंटेंस होगा रॉन्ग हो जाएगा। देखिए तो ये क्या बोला, कौन सा लागू नहीं होता है, तो ये जो है लागू नहीं होता, इसका हो जाएगा आंसर घ। अगले सवाल पे आइए फ्रेंड्स, निम्नलिखित तीन बयानों पर विचार करें। देखिए यहाँ पर तीन बयान दिया गया। पहला क्या बोला, जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं वहां सामाजिक विभाजन होता है, ठीक है, तो ये भी सही है, ठीक है, क्योंकि जहाँ पे तो ये सामाजिक अंतर टकराएगा वहाँ पे क्या होगा, समाज का बंटवारा तो होगा ही होगा। यदि मान लीजिए कि आप किसी और ठीक है चीज़ को मानते हैं, हम किसी किसी अन्य चीज़ को फॉलो करते हैं, यदि हम और यदि आप में हमें यहाँ पर डिफरेंस होगा तो यहाँ पे क्या होगा कि हम लोग यहाँ पे अलग अलग बटेंगे ही बटेंगे। दूसरा देखिए, यह संभव है कि एक व्यक्ति की कई पहचान हो, ये भी सही है। एक व्यक्ति जो है यहाँ पर देखिए भारत का भी नागरिक है, बिहार का भी नागरिक, ठीक है, वह मतलब यहाँ पर जानता है एक तरह से। और देखा देखिए और यदि देखा जाए तो मान लीजिए एक व्यक्ति है तो ये किसी का क्या है, पुत्र है, किसी का मतलब भाई है, किसी का चाचा है, पिता है, एक ही व्यक्ति, तो क्या मतलब इसका डिफरेंट मतलब पहचान ये भी होगा, ये भी सही है।
देखिए यहाँ पर ग क्या बोला, सिर्फ भारत जैसे बड़े देशों में ही सामाजिक विभाजन होता है, तो ये गलत है, ठीक है। सामाजिक विभाजन केवल भारत जैसे देशों में नहीं होता, ठीक है, ये विश्व के किसी भी देशों में हो सकता है, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस आपका क्या है विचार कर दीजिए, आपका हो गया रॉन्ग, ठीक है। क और ख सही है। देखिए अब यहाँ पर क्या बोला कि इन बयानों में से कौन से बयान सही है, तो देखिए क्या बोले, क और ख सही है, ग क्या है रॉन्ग है। सही पूछ रहा है तो आप क और ख कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर ब में है, तो ब टिक कर लीजिए, ऑप्शन नंबर ब इसका आंसर हो जाएगा। और देखिए लास्ट में आप लोगों के लिए एक यहाँ पे क्वेश्चन आंसर सेट भी लगाया गया है, तो आप लोग सेट भी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। यानी इन सब बुक के अलावा कुछ और यहाँ पे सवाल आपके एक्स्ट्रा लिए गए हैं। सवाल नंबर आठ, निम्नलिखित व्यक्तियों में कौन लोकतंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे, ठीक है। आ, कौन लोकतंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे, तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा, जेड गुड्डी। देखिए जेड गुड्डी, देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर क है मार्टिन लूथर किंग, तो ये जो थे विरोधी थे, चूंकि अमेरिका में जो भी अफ्रीकन अमेरिकन था तो उन पर जो गोरे लोग अत्याचार करते थे तो उनका इन्होंने काफ़ी विरोध किया था, तो ये जो थे। गांधी जी भी थे, ठीक है। गांधी जी जी जो थे अफ्रीका में जब वहाँ पे राज था अंग्रेजों का, जब अंग्रेज जो थे अफ्रीका को अपना उपनिवेश बनाया हुआ था, तो उस समय क्या हुआ था कि गांधी जी जब यहाँ पे अफ्रीका गए हुए थे उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, ठीक है, दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के लिए, तो वहाँ पे गांधी जी को अंग्रेजों ने क्या किया, ट्रेन से उठा करके बाहर फेंक दिया था। कहाँ पे, तो Saint Petersburg, Saint Petersburg railway station पे इनको ट्रेन से बाहर फेंक दिया था कि तुम काले हो तो दूसरे बोगी में जाओ। तो इसके बाद से गांधी जी क्या किए कि बोले कि नहीं, मैं यहाँ का जो राजनीति है, गलत जो धारणा है, काले और गोरे का जो अंतर है, मैं उसको समाप्त करके ही यहाँ से जाऊँगा। तो ये गांधी जी जो है वहाँ से उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में वापस आए थे। ये आपको हिस्ट्री में पढ़ाया भी थे भारत में राष्ट्रवाद पाठ चार में, ठीक है। गांधी जी नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को अफ्रीका से इंडिया लौटे हुए थे, तो ये भी क्या थे, विरोधी थे। तीन नंबर है ओलंपिक धावक टॉमी स्मिथ एवं जॉन कार्लोस, तो ये भी थे। ये दोनों जो थे टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस दोनों क्या थे, अमेरिकन एथलीट है, धावक है। तो ये, ये, ये लोग भी क्या है, विरोधी है रंग भेद का, यानी काले और गोरे में अंतर का ये क्या विरोध करते हैं। जेड गुड्डी जो है ये अमेरिकन, ठीक है, टीवी रियलिटी पर्सनालिटी है, ठीक है, ये जो टेलीविजन पर्सनालिटी है, ठीक है, रियलिटी शो का, तो ये जो है जेड गुड्डी ये विरोधी नहीं है काले और गोरे यानी रंग भेद के बीच का, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा घ नंबर। सवाल नंबर नौ देखिए, निम्नलिखित का मिलान करना यहाँ पे। तो देखिए पाकिस्तान जो है ये आपका इस्लामिक कंट्री है, वैसे तो यहाँ भी कुछ हिंदू है, ठीक है, लेकिन ये जो है इस्लामिक कंट्री है, इसका जो राष्ट्रीय धर्म है वो इस्लाम है, ठीक है। और हिंदुस्तान जो है इंडिया, अपना प्यारा देश भारत, तो इंडिया जो है अपना क्या ये धर्मनिरपेक्ष है, मतलब क्या कि किसी भी खास धर्म को ये अधिक महत्व नहीं देता, इन सारे धर्मों को एक समान नज़र से देखता है। यानी वैसा देश जो सभी धर्मों का, सभी धर्मों को एक समान दृष्टि से देखे उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते, बोलते हैं धर्मनिरपेक्ष, यानी किसी भी खास धर्म को खास बढ़ावा नहीं देना, सभी धर्मों को एक समान अधिकार प्रदान करना।
और इंग्लैंड जो है इसको आप सामने में कर लीजिए, ये जो है आपका प्रोटेस्टेंट को मानता है। चलिए अब आते हैं आगे। अरे फिर सवाल नंबर दस, ग्यारह, बारह जो है ये सब आपके क्या सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, यदि इसका भी आंसर चाहिए होगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बोल दीजिएगा, तो इसका भी आंसर आपके लिए जरूर हम लोग लेकर के आएंगे, तो बिल्कुल अपनी भाषा में। चलिए सवाल नंबर सत्रह देख लेते हैं। क्या बोल रहा है कि जब हम लैंगिक विभाजन, ठीक है, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय किससे होता है? स्त्री और पुरुष के बीच जैविक अंतर, समाज द्वारा स्त्री और पुरुषों को दी गई असमान भूमिकाएं, बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात, लोकतांत्रिक व्यवस्था में महिलाओं को मतदान का अधिकार न मिलना। देखिए तो जब समाज में ठीक है लैंगिक विभाजन का होता है बात ना, तो इसका मतलब क्या होता है कि समाज द्वारा स्त्री और पुरुषों को दी गई असमान भूमिका है। यानी समाज जो क्या बोलता है कि पुरुष प्रधान समाज होगा, पुरुष जो है अधिक अधिक आपका पावरफुल होता है, महिलाओं उतनी जो है अपने आप में मजबूत नहीं होती है। तो ये जो है अंतर करना, यही है लैंगिक विभाजन, यानी कि लिंग के आधार पर समाज का बंटवारा। ख हो जाएगा, ठीक है, आप कभी भी क इसका आंसर ठीक मत कीजिएगा। चलिए सवाल नंबर अठारह, भारत में यहाँ औरतों के लिए आरक्षण की देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ पे प्रिंटिंग अच्छा नहीं है बुक का ही, थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे कॉपरेट कर लीजिएगा प्लीज़। तो भारत में यहाँ औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था नहीं है, कहाँ पे, सॉरी आरक्षण की व्यवस्था है, कहाँ पे व्यवस्था है? तो लोकसभा में नहीं है, विधानसभा में भी नहीं है, मंत्रिमंडल में भी नहीं है, पंचायती राज संस्था में है, ठीक है। पंचायती राज संस्था यानी जहाँ पे होता है ना जो चुनाव होता है मुखिया सरपंच वगैरह का, तो उस चुनाव में जो है महिलाओं के लिए यहाँ पे आरक्षण की व्यवस्था किया गया, कितना, तो फिफ्टी परसेंट, ठीक है, यानी कि पचास परसेंट जो जितना भी मुखिया होगा किसी भी पूरे स्टेट का, वह क्या होगा, जेंट्स होगा, फिफ्टी परसेंट क्या होगा, महिलाएं होगी, यानी कि फिफ्टी परसेंट सीट जो है महिलाओं के लिए आरक्षित यानी रिजर्व किया गया है। सवाल नंबर उन्नीस, सांप्रदायिक राजनीति के अर्थ संबंधी निम्न कथनों पर गौर करें। सांप्रदायिक राजनीति किस पर आधारित होती है? यानी कि देखिए सांप्रदायिक, सांप्रदायिक मतलब क्या, क्या होता है, धर्म होता है, ठीक है। अब यहाँ ऑप्शन पढ़ लीजिए, एक धर्म, एक धर्म जो है दूसरे, दूसरे से श्रेष्ठ है, विभिन्न धर्म के लोग समान नागरिक के रूप में खुशी खुशी साथ रहते हैं, एक धर्म के अनुयायी एक समुदाय बनाते हैं, और एक धार्मिक समूह का प्रभुत्व बाकी सभी धर्मों पर कायम करने में शासन की शक्ति का प्रयोग नहीं किया जा सकता। बात समझिए यहाँ पे, तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा, क्या बोला कि सांप्रदायिक राजनीति के अर्थ संबंधी निम्न कथनों पर गौर करें, सांप्रदायिक राजनीति किस पर आधारित होती है, तो बताइए ये आपका क्या हो जाएगा कि एक धर्म जो है दूसरे से श्रेष्ठ है, ये इस पर होता है डिपेंडेंट, ठीक है, यानी एक धर्म को किसी और अन्य से श्रेष्ठ मानना, इसको बोलते हैं सांप्रदायिक राजनीति। कभी कभी न्यूज पर डिबेट में, ठीक है, आप लोग आज तक पे जी न्यूज पर कभी सुनते होइएगा कि किसी भी, ठीक है, मतलब कोई लीडर बोलता है वहाँ पे कि आप जो है सांप्रदायिक की राजनीति कर रहे हैं, यानी कि धर्म, धर्म वाला मतलब भेदभाव वाला काम कर रहे हैं, तो इसका हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा, अ हो जाएगा, ठीक है। जब साथ में ठीक रहेगा खुशी से तो इसको, तो इसको क्या बोले, इसको बोलिए धर्म, इसको बोलिए धर्मनिरपेक्ष हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। और एक समुदाय बना देते, ये सब नहीं, बस इसका अ होगा। सवाल नंबर बीस, भारतीय संविधान, थोड़ा सा यहाँ पे मिटा हुआ है देखिएगा, भारतीय संविधान के बारे में इसमें कुछ है क्या है, एक बार चेक कर लिया जाए। हाँ, तो ये क्या बोल रहा है, भारतीय संविधान के बारे में इनमें से, इनमें से, ठीक है, इनमें से, इनमें से कौन सा कथन सही है? तो क्या हो जाएगा, यह धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करता है, ये भी सही है, ठीक है, सही है। तो ये धर्म के आधार पर भेदभाव की मना करता है, ये सही है, ठीक है। यह एक धर्म, देखिए वैसे तो पहले सारे ऑप्शन को पढ़ लिया जाए। यह एक धर्म को राजकीय धर्म बनाता है, ये गलत है। सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने की यहाँ पे आज़ादी होती है, तो ये भी सही है। और किसी धार्मिक समुदाय में सभी नागरिकों को बराबरी का अधिकार देता है। तो इसका जो सबसे आपका जो आपका बेस्ट ऑप्शन होगा आपका क्या हो जाएगा, घ हो जाएगा। ठीक, किसी धार्मिक समुदाय में सभी नागरिकों को बराबरी का, सॉरी फ्रेंड्स ये भी नहीं हो पाएगा इसका ना, इसका आपका क्या हो जाएगा कि भारत, जो भारतीय संविधान है ना, ठीक है, ये, ये क्या बोलता है, सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने की आज़ादी देता है। ये आपका बेस्ट ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा इसका, ठीक है। सभी लोगों को कोई भी धर्म, यानी कि सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने का क्या है यहाँ पे आज़ादी है कि कोई व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है, ठीक है। यानी कि भारत क्या है, देखिए भारत क्या है, धर्मनिरपेक्ष देश, देश है ना। तो धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या होता है कि वैसा देश जहाँ, ठीक है, किसी भी खास धर्म को राष्ट्रीय धर्म नहीं बनाया गया हो, यानी कि सारे धर्म के, धर्म को जो है एक समान भाव से देखा जाता है, उसको, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं धर्मनिरपेक्ष। क्लियर। आगे देखिएगा सवाल नंबर 21 यहाँ पे डैश डैश पर आधारित विभाजन सिर्फ भारत में है। देखिए यानी किस चीज पर जो है डिपेंडेंट जो विभाजन है केवल भारत में है, तो क्या हो जाएगा, जाति। जाति पर जो विभाजन आधारित है ना, ये केवल भारत में है। देखिए भारत में क्या हर एक चीज़ में ठीक है आपकी जाति का डिमांड होता है ना, कोई कोई फॉर्म में भरी भरिएगा देखते हैं ना किस जाति का है, S C S T O B C क्या है पता ना, तो ऐसा मतलब जो धारणा है भारत में बस है, ये ऐसा कहीं और नहीं है। आगे देखिए 22 नंबर सवाल है आपका, सूची 1 और सूची 2 का मिलान करना है। देखिएगा अधिकारों और अवसरों के मामले में स्त्री और पुरुष की बराबरी मानने वाला व्यक्ति, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं नारीवादी, ठीक है। जो स्त्री और पुरुष को बराबर मानते हैं इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं नारीवादी बोलते हैं, ठीक है। आगे क्या बोला, धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सांप्रदायिक, यानी कि जो धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं सांप्रदायिक। जाति को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं जातिवादी। और व्यक्तियों के बीच धार्मिक आस्था पर आधार, धार्मिक आस्था पर आधार पर भेदभाव न करने वाला व्यक्ति, इसको, तो इसको बोलते हैं धर्मनिरपेक्ष। जो, जो किसी भी धर्म के पर जो है भेदभाव नहीं करता उसको, उसको बोलते हैं क्या, उसको बोलते हैं धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चन थे। अब जो है यहाँ पे आपके लिए कुछ और सवाल यहाँ पे लाए, लाए गए हैं, कुछ इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा इसको भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स ठीक है, यहाँ पे जो है ठीक है आप लोगों के लिए एक सेट लाया गया, ठीक है, इसी अध्याय का है, ठीक है, पार्ट पहला ही आपका Civics का। तो इस सेट का ठीक है आंसर जो ठीक है आपको ठीक लगाना है फ्रेंड, इसका आंसर जो आपको लगाना है देखिएगा। देखिए फर्स्ट में क्या बोला, निम्नलिखित में भारत के लिए कौन सा कथन सही है, यानी भारत के लिए सबसे कौन सा सही है। तो देखिए पहला क्या बोला, यहाँ धार्मिक स्वतंत्रता का अभाव है, गलत है, यहाँ पे अभाव नहीं है, यहाँ पे क्या, यहाँ पर जो धार्मिक स्वतंत्रता का बिल्कुल यहाँ पर आज़ादी है भारत में, आप किसी भी धर्म को मान सकते हैं। यहाँ धर्म की प्रधानता है, तो ये भी क्या है यहाँ पे गलत है, किसी यहाँ पे किसी भी धर्म की प्रधानता नहीं है। यह यहाँ धर्मनिरपेक्षता का सिद्धांत है, ये सही है। तो भारत क्या मानता है, भारत जो है ये धर्म धर्मनिरपेक्ष देश है ना, यानी किसी भी धर्म को यहाँ पे समान अधिकार मिलता है, तो ये जो है आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखिएगा, फटाफट आप आंसर लगा दीजिएगा और लास्ट में बतलाइए, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बतलाइएगा कि हाँ कितना आपका सही हुआ है। निम्नलिखित में एक सही कथन कौन है, बड़े लोकतांत्रिक देशों में ही सामाजिक विभेद उत्पन्न होता है, ये गलत है। देखिए केवल बड़े बड़े देशों में ये विभेद नहीं होता है, कि ये कहीं भी हो सकता है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में एक व्यक्ति की कई पहचान होती है, ये सही है। सामाजिक विभेद का राजनीति पर कोई प्रभाव नहीं, नहीं प्रभाव इसका पड़ता है, और सामाजिक विभेद हमेशा लोकतंत्र के लिए घातक नहीं होता, तो ये घातक होता है सर, ठीक है, हमेशा नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ख, ठीक है, सही बोल रहा है ना। तो लोकतंत्र में जो है एक व्यक्ति का पहचान कई हो सकता है, हो जाएगा ख। सवाल नंबर तीन, रंग भेद की नीति के विरुद्ध निम्न विरुद्ध आवाज उठाने वाले कौन थे? तो इसका क्या हो जाएगा, आवाज उठाने वाले कौन थे? जॉर्ज डब्ल्यू बुश नहीं थे ये, लिंकन भी नहीं थे, मार्टिन लूथर किंग थे, वॉशिंगटन भी नहीं थे। तो अगर मार्टिन लूथर किंग इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो भी अफ्रीकन अमेरिका था ना उसके खिलाफ यहाँ पे मार्टिन लूथर किंग ने अमेरिका में आवाज़ उठाया था। सवाल नंबर चार, सामाजिक विभेद की उत्पत्ति का प्रधान कारण क्या है? ठीक है, सामाजिक विभेद की उत्पत्ति का यहाँ पर कारण क्या होता है? तो जाति, क्षेत्र, जन्म। जन्म, ठीक, इंडिया में क्या जन्म है, ठीक है, यानी जन्म से किसी भी व्यक्ति को यहाँ पे ठीक है बांट दिया जाता है कि हाँ कि जो बेटा, जो कोई चमार का बेटा है तो चमड़ा का काम करेगा, जो लोहा का बेटा है तो लोहा का काम करेगा, सोना का सोना वाला। ये जो है यहाँ पे जाति, जाति जन्म के आधार पर ही ये चीज़ बचपन से बांट दिया जाता है। सवाल नंबर पाँच है आपका, देख लीजिएगा, निम्नलिखित में किस देश को धार्मिक और जातीय आधार पर विखंडन का सामना करना पड़ा? तो इसका, इसका आंसर क्या हो जाएगा, युगोस्लाविया। ठीक, युगोस्लाविया जो था ये आपका यूएसएसआर का हिस्सा था नाइनटीन नाइनटी वन के पहले, ठीक है, Union of Soviet Socialist Republic इसको बोलते हैं ना, हिस्ट्री में पढ़े होइएगा, सोवियत संघ, सोवियत, सोवियत संघ इसको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो युगोस्लाविया को जो है धार्मिक और जातीय आधार पर विखंडन का बंटवारे का सामना करना पड़ा। सवाल नंबर छः है आपका, सामाजिक विभाजन को संभालने में इनमें से कौन सा कौन सा कथन लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता? लोकतंत्र में राजनीतिक राजनीतिक प्रतिद्वंदिता के कारण सामाजिक विभाजन की छाया राजनीति पर भी पड़ती है, सही है, ये लागू होता है। लोकतंत्र में समुदाय के लिए शांतिपूर्ण ढंग से अपनी शिकायतें प्रकट करना संभव, ये भी सही है।
लोकतंत्र सामाजिक विभेद में सामंजस्य स्थापित करने का सबसे अच्छा शासन, ये भी सही है। और लोकतंत्र सामाजिक सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज को बिखरने के ले जाता है, तो ये बताए थे आपको, ये क्या है, रॉन्ग हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। जो लागू नहीं होता तो ये जो है लागू नहीं हो रहा है। सवाल नंबर सात है, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कहाँ पे है? बताए थे आपको कहाँ पे है, तो लोकसभा में नहीं है, राज्यसभा में नहीं है, यहाँ क्या क्या हो जाएगा, पंचायती संस्थाओं में है। कितना परसेंट? पचास परसेंट आरक्षण की व्यवस्था किया गया है। सवाल नंबर आठ है, श्रीलंका में सत्ता में भागीदारी के संदर्भ में सही कथन क्या है? तो वहाँ पर जो है सरकार की नीतियों द्वारा सिंहली भाषी बहुसंख्यकों का प्रभुत्व बनाए रखने का प्रयास किया जाता है। सवाल नंबर नौ है फ्रेंड्स आपका, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तब हमारा अभिप्राय किससे होता है? तो बताते हैं आपको, समाज द्वारा स्त्री और पुरुषों में को दी गई असमान भूमिका, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है ना फ्रेंड्स। फ्रेंड्स सवाल नंबर जो आपका यहाँ पे दस नंबर है, देखिए क्या बोल रहा है कि इंग्लैंड में महिलाओं को वयस्क मताधिकार कब मिला, यानी कि वहाँ की जो महिलाओं को वोटिंग राइट्स कब मिला हुआ था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ अठारह। ठीक है, इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ अठारह को इंग्लैंड में महिलाओं को फ्रेंचाइज मिला, वोटिंग राइट्स मिला था, मत देने का अधिकार मिला हुआ था। ठीक है, सवाल नंबर आपका यहाँ पे ग्यारह है, पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव में महिलाओं की कितनी परसेंट भागीदारी थी, यानी फिफ्टींथ जो लोकसभा हुआ थी, अभी जो है इंडिया में आपका सत्रहवां चल रहा है लोकसभा, ठीक है, सत्रहवां चल रहा है, जो जिसके नेता कौन है, पीएम कौन है, नरेंद्र मोदी जी है। तो पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव में महिलाओं की कितनी भागीदारी थी, तो इसका, इसका आंसर क्या हो जाएगा, दस दशमलव छः आठ परसेंट, ठीक है, टेन पॉइंट सिक्स जो परसेंट था, ये इतनी थी भागीदारी महिलाओं का। ठीक है, सवाल नंबर आपका बारह, अधिकारों और अवसरों के मामले में महिला को विशेष प्रश्रय देने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? तो नारीवादी। ठीक है, नारीवादी उसको बोलते हैं। सवाल नंबर तेरह है आपके, सामाजिक विवाद विभेद का सॉरी विभेद का एक अच्छा परिणाम क्या है? तो क्या हो जाएगा, नारी को सशक्त बनाना, लोकतंत्र को सशक्त बनाना, देश को, ठीक है, देश को सशक्त बनाना जो है ये आपका एक अच्छा परिणाम है सामाजिक बंटवारे का। ठीक है, देश को जो है उसको स्ट्रांग कीजिए, उसमें एकता लाइए, ये सही है। सवाल नंबर चौदह, धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाले व्यक्ति को क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं क्या, सांप्रदायिक बोलते हैं। सांप्रदायिक ऐसे व्यक्ति जो जो धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानता है, सांप्रदायिक। निम्नलिखित में कौन लोकतांत्रिक लोकतंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे? तो क्या हो जाएगा आपका जेड गुडी। तो ये आपका क्या थी, अमेरिका के रियलिटी शो का थी ये, हाँ टेलीविजन स्टार है, तो ये नहीं थी। बाकी यहाँ पर किंग थे, जो आपका ऑप्शन नंबर है मार्टिन लूथर किंग, ये थे। गांधी जी भी थे। गांधी जी ने क्या बोला था कि धर्म को राजनीति से अलग करना क्या है, बहुत ही कठिन है, धर्म को राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता है, ये गांधी जी ने कहा था।
टोमी स्मिथ भी थे और जॉन कार्लोस भी थे। ये ये दोनों जो थे आपका क्या थे, अमेरिकन एथलीट थे, धावक थे। और सवाल नंबर सोलह है आपका अंतिम सवाल आज का, किस किस लोकसभा चुनाव के बाद महिलाओं की भागीदारी दस परसेंट से कम हो गई, सॉरी अधिक हो गई, तो क्या हो जाएगा आपका सोलहवा हो जाए, सॉरी पंद्रहवा हो जाए, पंद्रहवा कितना हो गया था, टेन पॉइंट सिक्स एट हो गया था, ten point six eight percent हो गया हुआ था, यानी दस क्या दस परसेंट से अधिक हो गया हुआ था ठीक पंद्रहवा लोकसभा चुनाव के बाद। तो फ्रेंड्स यदि वीडियो यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और फ्यूचर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।